Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 701। आज की तारीख है 28 जून 2020। हमारे दो चैनल्स हैं Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अब तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स है S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। पहला क्वेश्चन था, किस पूर्वोत्तर राज्य ने मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है त्रिपुरा। और दूसरा प्रश्न था, मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन होंगी? तो इसका सही जवाब है क्लेयर कोनोर। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। नासा ने अपने मुख्यालय की इमारत का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mary W Jackson. NASA ने अपने वॉशिंगटन मुख्यालय का नाम बदलकर अश्वेत गणितज्ञ और इंजीनियर मैरी जैक्सन के नाम पर रख दिया है। वह नासा की पहली अश्वेत महिला इंजीनियर थी जिनकी कहानी हिट फिल्म हिडन फिगर्स में बताई गई थी। 1951 में जैक्सन को national advisory committee for aeronautics द्वारा भर्ती किया गया था, जिसे 1958 में नासा में बदल दिया गया था। वह एक शोध गणितज्ञ थी जिन्हें बाद में एजेंसी की पहली अश्वेत महिला इंजीनियर बनने के लिए पदोन्नत किया गया था। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो विश्व के महासागरों की सबसे गहरी ज्ञात जगह चैलेंजर डीप में उतरने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो इसका सही जवाब है कैथी सुलिवन। अगला प्रश्न है, 2023 फीफा महिला विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड 2023 में होने वाली महिला फुटबॉल विश्व कप की संयुक्त मेजबानी करेंगे। दोनों द्वीपीय पड़ोसी देशों ने कोलंबिया को पछाड़ दिया। इस विश्व कप में टीमों को बढ़ाकर 32 टीम का कर दिया गया है, जो फ्रांस में 2019 में हुए पिछले चरण से 8 ज्यादा टीमें हैं। इसके जुलाई 2023 में होने की उम्मीद है। बोली में ऑस्ट्रेलिया में 7 और न्यूजीलैंड में 5 शहरों का प्रस्ताव दिया। यहाँ पे आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो इस वर्ष के अर्जुन पुरस्कार के लिए अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा किसे नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है संदेश झिंगन और एन बाला देवी। बात करें न्यूजीलैंड की तो इसकी कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबेरा और करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने तिलारी वन को कंजर्वेशन रिजर्व का दर्जा दिया है? तो इसका सही जवाब है option number C, Maharashtra. Maharashtra के तिलारी वन को अब कंजर्वेशन रिजर्व का दर्जा दिया गया है। सिंधुदुर्ग जिले के डोगमाग तहसील में स्थित तिलारी कोल्हापुर में राधानगरी वाणिज्य निर्णय के जरिए तिलारी पश्चिमी घाट में तेरहवां कंजर्वेशन रिजर्व बन गया है। महाराष्ट्र में इस तरह के कुल बासठ रिजर्व हैं। यह क्षेत्र बाघों, हाथियों, तेंदुओं, सांभर हिरणों, भौंकने वाले हिरणों और चौसिंगा के लिए जाना जाता है। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो किस राज्य ने स्थानीय लोगों को नौकरी पाने में मदद करने के लिए महास्वयं web portal शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है महाराष्ट्र। बात करें महाराष्ट्र के वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की तो इसमें सबसे पहले आता है Ajanta Ellora caves, Elephanta caves, Victorian Gothic and art deco ensembles Mumbai. National parks में है Sanjay Gandhi national park, Gugamal national park और टाडोबा नेशनल पार्क। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और सीएम है उद्धव ठाकरे। अगला प्रश्न है, डोपिंग आरोपों से मुक्त होने के बाद अर्जुन पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है option number B, Sanjeeta Chanu. Dope के दाग से मुक्त कॉमनवेल्थ गेम्स की दो बार की gold medalist weight lifter Sanjeeta Chanu को अंतः प्रतिष्ठित अर्जुन अवार्ड मिलेगा जो 2018 से रुका हुआ है। चानू को 2018 के दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के अनुसार अर्जुन पुरस्कार मिलेगा। संजीता को अंतर्राष्ट्रीय महासंघ ने डोपिंग के सभी आरोपों से मुक्त कर दिया है। अर्जुन अवार्ड के लिए 2017 में अनदेखी के बाद चानू ने दिल्ली हाईकोर्ट में रिट दायर करके इस प्रतिष्ठित पुरस्कार की सूची से उनके नाम की अनदेखी के फैसले को चुनौती दी थी। मामला हाई कोर्ट में लंबित रहने के दौरान मई 2018 में वह प्रतिबंधित पदार्थ के लिए पॉजिटिव पाई गई थी। कोर्ट ने अपने फैसले को सीलबंद लिफाफे में रखने को कहा था जब तक कि डोप आरोपों के खिलाफ उनकी अपील का फैसला लंबित रहे। यहाँ आप संजीता चानू की फोटो देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, गोधन न्याय योजना किस राज्य में शुरू की जाएगी? तो इसका सही जवाब है option number D, Chhattisgarh. Chhattisgarh सरकार ने राज्य में गोपालन को लाभप्रद बनाने, गोबर प्रबंधन और पर्यावरण सुरक्षा के लिए गोधन न्याय योजना शुरू करने का फैसला किया है। गोबर का उपयोग वर्मी कंपोस्ट खाद के उत्पादन के लिए किया जाएगा, जो किसानों की उर्वरक आवश्यकता को पूरा करने के लिए सहकारी समितियों के माध्यम से बेचा जाएगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य पशुपालन को व्यावसायिक रूप से लाभदायक बनाने और पर्यावरण संरक्षण को रोकना है।
इस योजना की शुरुआत राज्य में हरेली पर्व के शुभ दिन से होगी। हरेली, जिसे हरियाली के नाम से भी जाना जाता है, इसे छत्तीसगढ़ में प्रथम त्योहार के रूप में माना जाता है। सावन की अमावस को मनाया जाने वाला पर्व हरेली खेतीहर समाज का पर्व है। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री अजीत प्रमोद कुमार जोगी का निधन हो गया है? तो इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। बात करें छत्तीसगढ़ की तो इसके फेमस डैम्स में आता है Minimata Bango dam, Hasdeo river. Thermal power plant की बात करें तो Korba super thermal power plant और Sipat thermal power plant. Tiger reserves की बात करें तो Achanakmar tiger reserve, Udanti Sitanadi tiger reserve, Indravati tiger reserve. Capital की बात करें तो रायपुर, गवर्नर है अनुसुई उइके और सीएम है भूपेश बघेल। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना में शामिल किए गए advanced indigenous anti torpedo decoy system का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, मारिच। भारतीय नौसेना ने मारिच नामक एक उन्नत एंटी टॉर्पेडो डिकॉय सिस्टम को शामिल किया है। मारिच को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है। यह आने वाले टॉर्पीडो को खोजने, उसकी स्थिति का पता लगाने और बेअसर करने में सक्षम है। इस प्रणाली की प्रकृति ने सभी परीक्षणों को सफलतापूर्वक पूरा किया और नौसेना की आवश्यकताओं के अनुसार सुविधाओं का प्रदर्शन किया। इसके अलावा यह सरकार की मेक इन India पहल और उन्नत प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के संकल्प को भी व्यक्त करता है। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड इस डिकॉय सिस्टम का उत्पादन कार्य करेगा। अगला प्रश्न है, अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 26 जून। अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिवर्ष 26 जून को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य यातना के अपराध के खिलाफ बात करने और दुनिया भर में पीड़ितों और बचे लोगों का सम्मान और समर्थन करना है। 26 जून 1998 को पीड़ितों के समर्थन में पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस आयोजित किया गया था। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है better knowledge for better care. अगला प्रश्न है, किस भारतीय को टोरंटो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव टिफ 2020 के राजदूत के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और C. Toronto international film festival 2020 TIFF में प्रियंका चोपड़ा और फिल्म मेकर अनुराग कश्यप को ब्रांड एम्बेसडर्स की लिस्ट में जगह दी गई है। फिल्म फेस्टिवल का आयोग सितंबर में होगा।
यह पहली बार है जब टिफ उत्सव के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च करेगा जो टोरंटो के बाहर से दर्शकों के साथ जुड़ने के नए अवसर प्रदान करेगा। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं, इसमें digital screening, virtual red carpet, press conference और उद्योग वार्ता के साथ आयोजन होगा। अगला प्रश्न है, किस संगठन ने नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल नाम से एक अभियान शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, NITI Aayog. NITI Aayog द्वारा Bill and Melinda Gates Foundation, Ashoka University और Centre for Social and Behavioural Change CSBC ने मिलकर नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल नामक एक नया व्यवहार परिवर्तन अभियान शुरू किया गया है। इसमें स्वास्थ्य मंत्रालय और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने भी सहयोग किया है। इस अभियान को दो भागों में चलाया जाएगा। पहला web portal अभियान है और दूसरा मीडिया अभियान है। web portal सार्वजनिक भागीदारी बढ़ाने का प्रयास करने के साथ-साथ लोगों को कोविड से सुरक्षित रहने के लिए अपने व्यवहार को बदलने के लिए प्रोत्साहित करेगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने छात्रों की मदद के लिए रिलायंस जियो टीवी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number C, Haryana. Haryana राज्य सरकार ने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की सहायक कंपनी जियो के साथ मुख्यमंत्री दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रम Chief Minister's Distance Learning Programme के तहत एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते से राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूली बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाएगी। सामाजिक दूरी मानदंडों को खतरे में डाले बिना राज्य के प्रत्येक स्कूली छात्र को शिक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से इस समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। एड्यूसेट के चार चैनल जियो के live television streaming application Jio TV पर मुफ्त उपलब्ध होंगे। एड्यूसेट के चैनलों पर प्रसारित की जाने वाली सामग्री जियो टीवी प्लेटफॉर्म पर रिकॉर्ड मोड में भी उपलब्ध होगी, जो छात्रों को उनकी सुविधा के अनुसार देखने और अध्ययन करने में सक्षम बनाएगी। इस समझौते से हरियाणा के सरकारी और निजी दोनों स्कूलों के 52 लाख छात्रों को लाभ होगा। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो किस राज्य सरकार ने मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है हरियाणा। बात करें हरियाणा की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Kaushalya dam Kaushalya, Anangpur dam near Surajkund. National parks की बात करें तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेसर नेशनल पार्क। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य और सीएम है मनोहर लाल खट्टर। बात करें आज के सेशन की क्विक समरी की, नासा ने अपने हेडक्वार्टर का नाम बदलकर किसके नाम पे रखा है?
Mary W Jackson. 2023 FIFA women world cup की मेजबानी कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। किस राज्य ने तिलारी फॉरेस्ट एरिया को कंजर्वेशन रिजर्व एरिया का दर्जा दिया है? तो इसका सही जवाब है महाराष्ट्र। डोपिंग चार्जेस से मुक्त होने के बाद किसे अर्जुन अवार्ड 2018 से नवाजा जाएगा? संजीता चानू। गोधन न्याय योजना किस राज्य में शुरू की गई है? Chhattisgarh. Anti torpedo decoy system का नाम क्या है? Marich. International day for support of victims of torture कब मनाया जाता है? जून 26 को। टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के लिए किसे एम्बेसडर के लिए नामित किया गया है? प्रियंका चोपड़ा और अनुराग कश्यप को। नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल का कैंपेन किसने स्टार्ट किया है? नीति आयोग ने। किस राज्य सरकार ने स्टूडेंट्स की मदद करने के लिए रिलायंस जियो टीवी के साथ एग्रीमेंट साइन किया है? हरियाणा। बात करें आज के सेशन की क्विज फॉर द डे की, तो पहला क्वेश्चन है गोधन न्याय योजना किस राज्य में शुरू की जाएगी? और दूसरा क्वेश्चन है 2023 फीफा महिला विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और अगर अभी तक आपने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना ना भूलिएगा। Thank you so much.